हेलो Class 10th, आज हम Chapter 10 Circles के बारे में पढ़ेंगे। लास्ट वीडियो मैंने आपको Exercise 10.2 के क्वेश्चन नंबर 8, 9 और 10 करवाए थे। आज हम करेंगे Question Number 11। Question Number 11 में क्या है, आइए स्टार्ट करते हैं। Question Number 11 is prove that the parallelogram circumscribing a circle is a rhombus. कोई पैरेललोग्राम है जो Circle को सर्कमस्क्राइब कर रहा है, वो एक रोम्बस, आपने ये प्रूव करना है। तो पहले हम एक Circle बना लेते हैं या एक पैरेललोग्राम बनाओ, ठीक है। ये कोई एक पैरेललोग्राम है जिसका नाम है A B C and D, ठीक है। इसके अंदर कोई Circle है, या फिर आप ये कहें कि ये किसी Circle के ऊपर बना हुआ है जो चारों साइड्स उसकी टच कर रही है। ये जो पॉइंट ऑफ कांटेक्ट है इनको मैं नाम देता हूँ P Q R and S, ठीक है। अब आपको प्रूव क्या करना है वो सब हम यहाँ लिख लेते हैं। गिवन क्या है कि A B C D is a parallelogram, और आपको प्रूव क्या करना है, टू प्रूव, आपको प्रूव करना है कि A B C D is a rhombus, ये आपको प्रूव करना है, ठीक है। तो इसका प्रूव करेंगे। अब देखो, in the figure, in the figure, इस डायग्राम के अंदर देखो आप, ये एक Circle है। इस Circle के लिए जो ये ए पॉइंट है, ए, ये क्या है, एक एक्सटर्नल पॉइंट है, ठीक है। और एक्सटर्नल पॉइंट से दो टेंजेंट गए हुए हैं, मतलब ए पी और ए एस, ये दोनों आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। इसका रीज़न क्या है कि दोनों ही टेंजेंट है आपस में, ठीक है। अब एक चीज़ देखिए आप यहाँ पर, तो आप यहाँ से लिख सकते हो कि A P is equal to A S, और इसका रीज़न क्या रहेगा आपका, theorem number 10.2। Theorem number 10.2 क्या थी कि किसी भी Circle में एक्सटर्नल पॉइंट से अगर दो टेंजेंट आएंगे तो दोनों ही टेंजेंट्स की जो लेंथ होगी वो इक्वल होगी। तो A P is equal to A S, ठीक है। अब देखो एक चीज़ यहाँ से ध्यान रखना, हमको प्रूव क्या करना है कि ए बी सी डी एक रोम्बस है। रोम्बस मतलब इसकी चारों साइड्स इक्वल हम प्रूव कर देंगे तो ये एक रोम्बस हो जाएगा। चारों साइड मतलब A B is equal to B C is equal to C D is equal to D A, ये चारों साइड्स आपस में हमने इक्वल प्रूव करनी है। तो देखो ए बी का क्या मतलब है, ए बी का मतलब है ए पी प्लस में पी बी, ठीक है। और एक चीज़ और, यहाँ से एक चीज़ और समझिए आप, आपको पैरेललोग्राम गिवन है, इसका मतलब पैरेललोग्राम की अपोजिट साइड्स इक्वल होती है। A B is equal to C D and A D is equal to is equal to B C. ये चीज़ हमको गिवन है और ये चीज़ कहीं ना कहीं हमको प्रूव करनी है। अगर हम ये प्रूव कर दे कि इन चारों साइड्स में से, जैसे कि या तो ये दोनों इक्वल है, ठीक है, या फिर ये दोनों इक्वल है, या फिर ये दोनों, या फिर ये दोनों, मतलब कि कुछ भी ये दो जो पेयर बने हुए हैं ना, इनमें से किसी भी एक साइड को अगर हम इक्वल प्रूव कर दे तो हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो देखो A P is equal to A S, ये हमने यहाँ लिखा, ठीक है। ए बी के अंदर क्या क्या है, ए पी और पी बी, तो यहाँ पर ए पी के नीचे हम लिखेंगे बी बी, ठीक है। तो ये आ गया B P is equal to B Q, और इसका भी रीज़न क्या रहेगा, थ्योरम नंबर 10.2। देखो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ ध्यान से कि लिखना कैसे है। ए पी लिखा तो हमको ए बी चाहिए ना, ए पी लिखा तो पी बी और चाहिए, क्यों? क्योंकि बाद में हम इन सभी इक्वेशंस को ऐड करेंगे। जब ए पी में पी बी ऐड होगा तो वो एक ए बी बन जाएगा। उसके बाद यहाँ बी क्यू आ चुका है, बी क्यू में क्या ऐड करें, क्यू सी, ठीक है। तो इधर तो लिखो क्यू सी, और क्यू सी किसके इक्वल है, आर सी के, ठीक है। इसका भी रीजन क्या रहेगा, थ्योरम नंबर 10.2। उसके बाद आर सी लिख दिया, आर सी में क्या ऐड करें, डी आर, डी आर, और डी आर के साथ क्या आएगा, डी एस, ठीक है। इसका भी रीजन थ्योरम नंबर 10.2। इनको इक्वेशंस मान लो, इक्वेशन नंबर 1, 2, 3 एंड 4। अब चारों ही इक्वेशंस को आप ऐड कर लो, add equations number 1, 2, 3 and 4। जब हम चारों इक्वेशंस को ऐड करेंगे तो क्या होगा, देखो ये लेफ्ट साइड सब ऐड होंगी, ए पी प्लस में B P is equal to, sorry plus में आर सी एंड प्लस में D R is equal to, ये जो राइट साइड्स है सब ऐड हो जाएंगी, क्या क्या है, ए एस प्लस में बी क्यू प्लस में क्यू सी और एक ये लास्ट में डी एस भी है, इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ। अब देखो जब ए पी में बी पी जुड़ेगा, A P plus B P क्या हो जाएगा, ए बी प्लस में ये ए आर सी प्लस में D R, R C plus में डी आर क्या हो जाएगा, D C is equal to D S plus में ए एस वो हो जाएगा ए डी, और बी क्यू प्लस में क्यू सी वो हो जाएगा बी सी, ठीक है। अब हमको गिवन क्या था, ये गिवन है हमको, ठीक है। इसको इक्वेशन नंबर 1 मानता हूँ मैं एक बार, या फिर इक्वेशन नंबर 5 मान लो इसको, ठीक है। अब लिखो यहाँ से क्या, from equation number 5। Equation number 5 में क्या है कि ए बी और सी डी इक्वल है और ए डी और बी सी इक्वल है। तो यहाँ पर जो ये डी सी है, क्या मैं डी सी की जगह ए बी लिख सकता हूँ, डी सी की जगह भी ए बी लिख सकता हूँ।
is equal to, ठीक है, ए बी और डी ए को ले लो या तो। अब देखो इनमें से एक को चेंज कर लो आप, ए डी और बी सी इक्वल है तो इसके अंदर आप ए डी की जगह बी सी लिख दो और बी सी की जगह भी बी सी। अब ये कितना हो गया, two A B is equal to two B C. यहाँ से A B is equal to, ये टू मल्टीप्लाई में तो डिवाइड में जाएगा उस साइड, टू से टू कट गया, क्या आ गया A B is equal to B C. इसको इक्वेशन नंबर सिक्स मान लो। अब लिखना आपने क्या लास्ट में, from equation number five and equation number six. देखो फाइव में क्या था कि ए बी और सी डी इक्वल है, ए बी और सी डी इक्वल है, A D and B C equal है, अपोजिट साइड्स इक्वल थी। अभी हमने ये प्रूव कर दिया कि ए बी और बी सी भी इक्वल है, ए बी और बी सी भी इक्वल है। मैं एक बार नाम दे देता हूँ, देखो ये वन नंबर की साइड मान लो आप, ये टू नंबर की साइड, ये थ्री नंबर की साइड और ये फोर नंबर की साइड। स्टार्टिंग में हमको क्या गिवन था कि वन नंबर की साइड थ्री नंबर के इक्वल है और टू नंबर की साइड किसके इक्वल है, फोर नंबर के इक्वल है। अभी हमने प्रूव कर दिया कि ए बी और बी सी मतलब वन और थ्री, वन और टू इक्वल है। जब वन और टू इक्वल है और टू फोर के इक्वल है, फोर थ्री के इक्वल है, थ्री वन के इक्वल है, मतलब चारों साइड्स इक्वल होगी। तो यहाँ से आप लिख सकते हो नॉर्मल क्या, A B is equal to B C is equal to C D is equal to D A, hence, hence A B C D is a rhombus. यही हमको प्रूव करना था। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान से दोबारा देख सकते हो। ओके, अब जो है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व उसको हम करेंगे नेक्स्ट पार्ट में, बट आज हम करेंगे Question Number 13। Question Number 12 आज तक तो अभी एग्जाम में नहीं आया है, बट आपको इजी है वो, बस थोड़ा सा बड़ा ज़्यादा है वो, तो कोई दिक्कत नहीं है, बट उसका जो तरीका है करने का वो काफ़ी आसान है। ठीक है, Question Number 13 जो है उसको करते हैं। ओके, Question Number 13 में क्या है कि, एक मिनट, ओके, Question Number 13 है, prove that the opposite sides of a quadrilateral circumscribing a circle subtend supplementary angles at the centre of the circle. ठीक है, आपको गिवन क्या है, एक क्वाड्रिलेटरल है, हम नॉर्मल एक क्वाड्रिलेटरल बना लेते हैं कोई भी, A B C and D, ये किसी Circle के ऊपर बना हुआ है।
ठीक है, ये पॉइंट्स मान लेता हूँ पी क्यू आर एस, जो इसका सेंटर है वो हमने मान लिया ओ। अब आपको प्रूव ये करना है कि इस क्वाड्रिलेटर की जो अपोजिट साइड्स है, मतलब कि ए बी और सी डी, ये दोनों ही साइड्स सेंटर पर, जैसे ये दोनों ही साइड्स सेंटर पर जो एंगल बना रहे हैं, ठीक है, जो एंगल बना रहे हैं मतलब कि ये एंगल प्लस में ये एंगल, ये दोनों ही एंगल जो है वो दोनों एंगल आपस में सप्लीमेंट्री है। मतलब कि आपको प्रूव क्या करना है वो मैं लिख देता हूँ, टू प्रूव, आपको प्रूव करना है angle A O B plus में एंगल सी ओ डी, ये दोनों ही का सम जो है वो 180 डिग्री है। ये आपको प्रूव करना है कि ये दोनों एंगल सप्लीमेंट्री है। तो आइए इसको प्रूव करते हैं। प्रूफ में सबसे पहले आपने करना क्या, आप ज्वाइन करो ओ एस ओ पी, ठीक है, ओ पी, उसके बाद O Q and O R को, इन सबको आप पहले ज्वाइन करवा दो, ठीक है। अब देखो यहाँ पर कितने एंगल्स बन गए, angle one, angle two, angle three, ये वाला फोर, ये एंगल नंबर फाइव, सिक्स, सेवन और ये वाला एंगल एट, टोटल आठ एंगल आपके पास बन गए, ठीक है। ए ओ बी का क्या मतलब हो गया, आप देखो ए ओ बी इसका मतलब है angle number six and seven, angle number six plus में एंगल नंबर सेवन, और सी ओ डी का मतलब है एंगल टू प्लस में एंगल थ्री। ये भी आपको कहीं ना कहीं ऐसा ही आपको प्रूव करना है कि इन दोनों एंगल का सम प्लस में इन दोनों एंगल का सम कितना आएगा, 180 डिग्री। तो हमने ज्वाइन किया सबको। अब क्या करना है, सबसे पहले in triangle S O D and triangle R O D, ठीक है, इन दोनों ट्रायंगल्स के अंदर देखो S O D and R O D के अंदर देखो ओ एस और ओ आर दोनों ही क्या है, रेडियस है। तो S O is equal to R O, इसका रीजन क्या है, दोनों ही रेडियस है। उसके बाद ओ से लेके डी तक दोनों ही ट्रायंगल में क्या है, common. O D is equal to O D, क्यों, क्योंकि ये कॉमन है। उसके बाद इस Circle के लिए डी जो है, डी वो क्या है, एक एक्सटर्नल पॉइंट है, और डी से दो टेंजेंट गए हुए हैं, D R and D S. तो डी एस और डी आर इक्वल होंगे। इसका रीज़न क्या है? Theorem number ten point six, sorry 10.2। Theorem number 10.2 क्या थी कि किसी भी Circle के बाहर से किसी पॉइंट से दो टेंजेंट आएंगे तो दोनों ही टेंजेंट्स की जो लेंथ होगी वो इक्वल होगी। ये रीज़न भी आप दे सकते हो थ्योरम नंबर 10.2, या फिर आप ये भी लिख सकते हो tangents from the point D. ठीक है, अब कौन सा रूल लग जाएगा भाई? S S S rule. By S S S rule triangle S O D is congruent to triangle R O D. ठीक है, और अगर दोनों ही ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है तो एंगल 1 जो है वो एंगल 2 के इक्वल होगा। इसका रीज़न क्या रहेगा? सी पी सी टी। ठीक है, एंगल 1 और एंगल 2 आपस में इक्वल होंगे। उसके बाद similarly, similarly in triangle R O C and triangle Q O C, इन दोनों ट्रायंगल्स के अंदर एंगल 3 और एंगल 4 इक्वल होंगे। ठीक है, triangle R O C is congruent to triangle Q O C. इसका रीज़न आप क्या लिखोगे? क्यों होंगे ये दोनों triangle congruent? By S S S rule. ठीक है, सिमिलरली हमने यहाँ लिख दिया तो पूरा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, बस ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है तो जो एंगल 3 है और एंगल 4 है वो भी इक्वल होंगे, रीज़न इसका सी पी सी टी। उसके बाद नेक्स्ट आप लिखोगे in triangle, in triangle Q O B, Q O B and triangle B O P, इन दोनों ट्रायंगल्स के अंदर ये दोनों ट्रायंगल भी कॉन्ग्रुएंट होंगे। Triangle Q O B is congruent to triangle B O P, इसका reason by S S S rule. और अगर ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होंगे तो एंगल 5 जो है एंगल 6 के इक्वल होगा और इसका रीजन रहेगा C P C T, equation number third. उसके बाद लास्ट आपने लिखना है in triangle P O A and triangle A O S या एस ओ ए। ठीक है, इन दोनों ट्रायंगल्स के अंदर triangle P O A is congruent to triangle S O A, reason वही same by S S S rule. और अगर दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है तो angle 7 is equal to angle 8, reason इसका रहेगा C P C T, equation number 4। ठीक है, अब एक चीज़ देखो, angle 1 plus angle 2 plus angle 3 plus angle 4 plus में एंगल 5 प्लस में एंगल 6 प्लस में एंगल 7 प्लस में एंगल 8।
ये जो जितने भी आठ के आठ एंगल है, ये सभी एंगल्स, ठीक है, ये एक Circle बना रहे हैं और Circle के अंदर जो एंगल्स का सम होता है, सभी एंगल्स का सम, वो कितना होता है, 360 डिग्री। ठीक है, अब हम क्या लिखेंगे, from equation number 1, 2, 3 and 4। ठीक है, चारों इक्वेशंस के अंदर देखो एंगल 1 और 2 इक्वल है, 3 4 के, 5 6 के और 7 8 के इक्वल है। और हमको चाहिए कौन कौन से एंगल, 2 3 एंड 6 7। तो बाकी जो 1, उसके बाद 4, उसके बाद 5 और 8, इन सब की हमको ज़रूरत नहीं है। तो हम क्या करेंगे, 1 और 2 इक्वल है तो या 1 की जगह भी मैं 2 लिख देता हूँ और 2 की जगह तो 2 है ही। 3 हमको ज़रूरत है, 4 की हमको ज़रूरत नहीं है तो 4 और 3 इक्वल है तो 4 की जगह भी 3 लिख दिया। उसके बाद 5 की हमको ज़रूरत नहीं है बट 5 और 6 इक्वल है तो 5 की जगह 6 लिख दिया। 7 की हमको ज़रूरत है बट 8 की नहीं है और 8 और 7 दोनों इक्वल है तो 8 की जगह मैंने 7 लिख दिया। अब देखो एंगल 2 प्लस एंगल 2 कितना, 2 angle 2, angle 3 plus angle 3 कितना, कितना हो जाएगा ये 2 angle 3, angle 6 plus angle 6 कितना, 2 angle 6 and angle 7 plus angle 7 is equal to 2 angle 7 is equal to 360। 2 सब के अंदर है तो हम 2 कॉमन ले लेते हैं, क्या बचेगा एंगल 2 प्लस में एंगल 3 प्लस में एंगल 6 प्लस में angle 7 is equal to 360 degree. ये 2 मल्टीप्लाई में तो 360 के डिवाइड में जाएगा, तो angle 2 plus angle 3 plus angle 6 plus में angle 7 is equal to 360 divide में 2 और ये कितना हो जाएगा 180 डिग्री। तो यही हमको प्रूव करना था, ठीक है, हैंस प्रूव्ड आप यहाँ पर लिख सकते हो कि angle 2 plus angle 3 plus में एंगल 6 प्लस में एंगल 7 का सम कितना आ गया, 180 डिग्री आ गया। ये यहाँ पर क्या हो गया आपका प्रूव हो गया। और या फिर आप ये भी लिख सकते हो एंगल ए ओ बी प्लस में angle C O D plus में angle C O D is equal to 180 degree. ठीक है, तो गाइज ये था solution of question number 11 and question number 13। Next video में हम आप, आपके साथ करेंगे Question Number 12, और इन दोनों क्वेश्चंस में आपको कोई भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं। Okay, thank you.